हिंदी सिनिमा के सूपरस्टार सल्मान खान की अगली फिल्म किकटू की रिलीस तारीक तै हो गई है साल 2014 की हिट फिल्म किक का सीक्वल किक टू अगले साल 2019 में क्रिसमस की मौके पर रिलीस होगा इस फिल्म को साझित नाडियावाला डाइरेक्ट कर रहे हैं पतोर डारेक्टर साजित नाडियावाला की किक पहली फिल्म थी खास बात ये है कि साजित ऐसे पहले डारेक्टर भी है जिनकी बनाई पहली फिल्म ही 200 करोड के क्लब में शामिल हो गई हो फिल्म किक में सल्मान खान, जैकलीन फर्नांडेस और रणदीप हुड़ा प्रमुक भुमिकाओं में नजर आएंगे मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक किक 2 में सल्मान खान डबल रोल में दिखाई दे सकते हैं अगले साल 2019 में सल्मान खान की एक नहीं बलकि दो फिल्म में रिलीज होनी की उम्मीद है एक किक 2 और दूसरी डारेक्टर अली अबबास की बनाई हुई फिल्म भारत इद के मौके पर रिलीज होगी सल्मान खान की फिल्म रेस 3 की शूटिंग भी पूरी होने को है इस फिल्म में सल्मान के साथ जैकलीन भी दिखाई देंगी और अभी तक की सभी फिल्मों की तरह सल्मान इस फिल्म में भी सबका दिल जीत लेंगे तेश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले